दोस्तों, गाजर एक ऐसी सब्जी है जो कि और सब्जियों से बिल्कुल अलग होती है। भारत में वैसे तो बहुत सी सब्जियों की खेती की जाती है, लेकिन गाजर की बात अलग है। वैसे तो गाजर सब्जी में ही आती है, लेकिन हम इसे कच्चा भी खा सकते हैं और सब्जी बनाकर भी खा सकते हैं। गाजर हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। इसमें अनेक पौष्टिक गुणों से भरपूर है। इसमें विटामिन सी, के और एट, फोलेट, पोटेशियम, लौह, तांबा और मैंगनीज जैसे और भी खनिज व विटामिन्स गाजर हमारे पूरे शरीर में फायदा ही फायदा करती है। गाजर ऐसी सब्जी है जिसमें पौष्टिक तत्वों की कमी नहीं है। गाजर खाने से न सिर्फ शरीर को पोषक तत्व मिलते हैं, बल्कि कई शारीरिक बीमारियों से भी छुटकारा मिलता है। आपको बता दें कि गाजर vitamin A, vitamin C, vitamin K, potassium व आयरन आदि से समृद्ध होती है। रोजाना इसका सेवन करने से कब्ज व एसिडिटी से लेकर कील मुहासों से छुटकारा मिल सकता है। ये एक सब्जी है जो सर्दियों के मौसम में मिलती है। इसके स्वाद में हल्की सी मिठास होती है और इसमें कैलोरी की मात्रा कम होती है। गाजर नहीं ज्यादा मीठा होता है और नहीं फीका। इसमें सही मात्रा में मिठास पाई जाती है। गाजर की खेती की जाती है और इसके जड़ को खाया जाता है। ये कई प्रकार के रंग में पाई जाती है। कभी ये लाल होती है, कभी बैंगनी और कभी नारंगी। गाजर को स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। तो चलिए आज हम आपको गाजर खाने से होने वाले फायदों के बारे में बताते हैं। नंबर वन, कोलेस्ट्रॉल दूर करे। गाजर शरीर में कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करती है। रात को डिनर करने के बाद एक गिलास गाजर का जूस पीना जरूरी है। नंबर टू, आंखों के लिए लाभदायक। ये आंखों के लिए इसलिए फायदेमंद होता है क्योंकि इसमें बीटा कैरोटीन पाया जाता है जो कि लीवर में जा कर विटामिन ए में बदल जाता है। विटामिन ए रेटिना के अंदर ट्रांसफॉर्म होता है और फिर ये बैंगनी से दिखने वाले पिगमेंट में इतनी शक्ति होती है कि रतौंधी जैसा रोग दूर दूर तक नहीं हो पाता। नंबर थ्री, पाचन शक्ति के लिए गाजर का जूस पीने से शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ जाती है और गाजर में अधिक मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो शरीर की पाचन शक्ति को बढ़ाता है। नंबर फोर, हृदय रोगी भी खा सकते हैं गाजर। गाजर में कैरोटीनॉइड होता है जो हृदय रोगियों के लिए अच्छा होता है। ये माना जाता है कि गाजर का प्रतिदिन सेवन कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है। नंबर फाइव, दिल की बीमारी रहेंगी दूर। अगर आप हफ्ते में छह गाजर खाते हैं तो आपको दिल का रोग नहीं होगा। हृदय की कमजोरी अथवा धड़कनें बढ़ जाने पर गाजर को भूनकर खाने पर लाभ होता है। नंबर सिक्स, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाए। अगर आपका रोग प्रतिरोधक कम है तो आप हमेशा बीमार पड़ते रहेंगे, पर अगर आप गाजर का जूस पिएंगे तो आप हमेशा हेल्थी बने रहेंगे। नंबर सेवन, डायबिटीज के मरीजों के लिए गाजर के प्रतिदिन सेवन से रक्त में शर्करा का स्तर ठीक रहता है। नंबर एट, कब्ज होगा दूर। गाजर में बहुत सारा फाइबर होता है जिसे नियमित खाने पर पेट सही रहता है और कब्ज की शिकायत नहीं होती, पेट साफ हो जाता है। नंबर नाइन, पाचन के लिए अगर आपको पाचन संबंधी समस्या है तो आप दिन में दो लाल गाजर खाएं, इससे आपका पेट एकदम सही रहेगा। नंबर टेन, त्वचा निखार के लिए प्रतिदिन गाजर का सलाद खाने से या गाजर का जूस पीने से चेहरे पर चमक आती है। गाजर रक्त की विषाक्तता कम करता है और इसके सेवन से कील मुहासों से भी छुटकारा मिलता है। नंबर इलेवन, दांतों की बढ़ेगी चमक। इसे खाने से मसूड़ों से ब्लड आना बंद हो जाता है और दांतों की चमक बढ़ती है। नंबर ट्वेल्व, खांसी में राहत। गाजर के रस में मिश्री व काली मिर्च मिलाकर पीने से खांसी ठीक हो जाती है तथा कफ की समस्या में भी आराम मिलता है। नंबर थर्टीन, खून की होगी बढ़ोतरी। शरीर में खून की कमी को दूर करने गाजर का उपयोग काफी असरदार माना गया है। गाजर का जूस पीने से शरीर में खून बढ़ता है। नंबर फोर्टीन, मुंह के छालों से राहत। मुंह में छाले होने पर गाजर का रस पीने से आराम मिलता है। नंबर फिफ्टीन, सफेद दाग होंगे दूर। गाजर का सेवन करने से सफेद दाग दूर किए जा सकते हैं। और लास्ट है नंबर सिक्सटीन, गठिया के लिए। गठिया रोग हर किसी को हो जाता है, लेकिन इसे दूर रखने के लिए आपको दिन में वन गाजर रोज खानी चाहिए। गाजर खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं क्योंकि इनसे बहुत सारा विटामिन सी होता है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.